हाई फ्रेंट्स मैं हूं घिर्वा पावसार और आज हम बनाने वाले हैं आमपना आमपना एक प्राकूरतिक ठंडा पिन्या है और वो सहथ के लिए बहुत अच्छा होता है और गर्मी की सिजन भी चालू हो गई है पर यह बहुत ही अच्छा रहता है आमपना बनाने के लिए सबसे पहले हम लेगे कच्छे आम फ्राइश फुदिना चीनी भुना हुआ जीरा अध्रक काली मीर्च और काला नमक सबसे पहले हम आम को छिल्की उसका पल्प निकाल देगे अब हमारा आम का पल्प रेड़ी हो गया है अब उसको हम उबा लेगे हम एक बड़तल लेगे और उसमें सारा पल्प डाल देगे दो छोटे कप पानी डाल देगे अब इसको हम 4-5 मिनिट तक उबा लेगे इसमें हम थोड़ी से काली मीर्च डाल देगे इसमें हम थोड़े से अध्रक के टुकड़ी डाल देते हैं और हम इसको ढग देते हैं यानि वो अच्छे से उबल जाए 5-6 मिनिट के बाद ही हमारा पल्प रैड़ी हो गया है और इसको हम थंडा करने रख देते हैं हमारा पल्प थंडा हो गया है अब इसको हम जार में डाल के पीस लेगे इसमें अब एक चौथा कप चीनी डाल देगे इसी के साथ हम फ्रैश फुदीना डाल देते हैं इससे पेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और इस सहथ के लिए भी अच्छा होता है इसमें थोड़ा बुना हुआ जीरा डाल देगे थोड़ा सा नमक डाल देगे अब तारा नमक डाल देगे इसको हम बारिक पीस लेगे पल्प हमारा पीस के रड़ी हो गया है अब इसको हम चान लेगे हमारा पल्प रड़ी हो गया है अब हम ग्लास में पल्प डाल देगे ठंडा आम पना पीनी के लिए अब इसमें हम आइस ट्यूब डाल देगे अब इसमें हम नॉर्मल वाटर डाल देगे अगर आपको ठंडा पानी पसंद है तो ठंडा पानी भी डाल सकते हो आम बना रड़ी हो गया है अगर आपको ज्यादा मिठा पसंद है तो आप चीनी भी डाल सकते हो अगर आपको नमक चुए तो नमक भी डाल सकते हो इसको डेकोरेटिव करने के लिए हम थोड़े फूतिने के पत्ते डाल देगे हमारा आम बना बनके रड़ी हो गया है अगर यह आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब दीजिए थैंक यू